बच्चों, पिछले अध्यायों में हमने देखा कि लेखांकन क्या है और लेखांकन के कुछ सैद्धांतिक आधारों के बारे में भी हमने जाना। अब हम देखेंगे कि व्यावसायिक सौदे जिनका कि हम लेखांकन के अंतर्गत लेखा करते हैं, वास्तव में उनकी उत्पत्ति कैसे होती है। कैसे हम कहते हैं कि कोई व्यवहार जिनका हम लेखा कर रहे हैं किस प्रकार उनका उदय हुआ है, यानी कि इसके अंतर्गत जब हम क्रय व्यवहार, विक्रय व्यवहार, क्रय वापसी, विक्रय वापसी, संपत्तियों का विक्रय, दायित्वों का भुगतान, इस तरह से बहुत सारी बातों के बारे में जब हम इनका अध्ययन करते हैं तो ये वही बिंदु है जिनके आधार पर व्यावसायिक सौदों की उत्पत्ति होती है। और इसके साथ-साथ पिछले अध्याय में हमने जाना था कि प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं जिन्हें हम क्रेडिट और डेबिट यानी एक लेने वाला और एक देने वाला, इनके नाम से हम जानते हैं। तो इन्हीं बिंदुओं पर हम विस्तार से इस अध्याय में चर्चा करेंगे, लेकिन इसके पहले हम कुछ उन बिंदुओं पर भी नजर डाल लें जिन शब्दों को हम इस अध्याय के अंतर्गत प्रयुक्त करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं प्रमाणक क्या है, वाउचर, जिसके बारे में एक शॉर्ट में हमने पिछले अध्याय में भी देखा था। वास्तव में प्रमाणक जैसे कि नाम से स्पष्ट है, लेखांकन जब हम कर रहे हैं तो उसका एक प्रमाण है, उसके लिए एक लिखित प्रमाण के रूप में ये प्रस्तुत किया जाता है। जो भी सौदे होते हैं व्यापार में उनको हम यत्र तत्र कहीं पे भी नहीं लिख सकते, कोई ना कोई उसका प्रमाण होना, कोई सबूत होना कि हाँ वास्तव में ये सौदे इस तिथि पर इस व्यक्ति के द्वारा हुए हैं, इस तरह से उनको प्रमाणित कर देना प्रमाणक कहलाता है। ये एक लिखित दस्तावेज होता है जिसके आधार पर आगे हम लेखे करते हैं, तो ये है प्रमाणक। दूसरा होता है लेखांकन प्रमाणक। क्योंकि प्रमाणक के बारे में हम जान गए हैं, अब अगर हम इसके साथ लेखांकन शब्द को जोड़ देते हैं तो ये लेखापाल द्वारा यानी जो एक व्यक्ति अकाउंटिंग का काम कर रहा है उसके द्वारा बनाया गया एक प्रमाणक होता है जिसमें उस लेखापाल के अधिकृत हस्ताक्षर होते हैं। जो लेखापाल होता है, अकाउंटेंट जो होता है, वो प्रमाणित करता है स्वयं कि हाँ उसने जो भी व्यापारिक सौदों के बारे में जानकारी दी है वो सत्य है और इसकी वो गारंटी लेता है कि ये प्रमाणित है, सत्य है। तीसरा एक शब्द हम यहाँ पर देखेंगे, नगद प्रमाणक, कैश वाउचर्स। नाम से स्पष्ट हो रहा है कि कुछ ऐसे प्रमाणक होंगे जिनमें केवल नगद व्यवहारों की एंट्री होगी, जिनमें केवल नगद लेन देन की एंट्री होगी, यानी नगद क्रय, नगद विक्रय, नगद प्राप्ति, नगद भुगतान के बारे में हम जिन प्रमाणकों का प्रयोग करेंगे वे सभी नगद प्रमाणक के अंतर्गत आएंगे।
अगला बिंदु हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा डेबिट प्रमाणक और क्रेडिट प्रमाणक। तो पहले जानते हैं कि डेबिट प्रमाणक क्या है। तो डेबिट वाउचर जो होते हैं वो सभी तरह के भुगतान से संबंधित जो राशियां हम लिखते हैं वो सारी की सारी डेबिट प्रमाणक के अंतर्गत आती हैं। यहाँ पर नगद प्राप्ति, नगद भुगतान, नगद क्रय, नगद विक्रय, इसके आधार पर हम देखते हैं कि हमको भुगतान किन किन चीज़ों का करना है। अगर हमने किसी से नगद माल खरीदा है तो वहाँ पर हमको नगद भुगतान करना है। अगर हमने किसी प्रकार की कोई संपत्ति किसी से ली है तो हमको वहाँ पर नगद भुगतान करना है। अगर हमने किसी दायित्व का भुगतान करना है तो वो भी नगद होगा। तो इस तरह के जितने भी नगद भुगतान होंगे, एक्सपेंसेस होंगे, वो सारे के सारे जो है डेबिट वाउचर में चले जाएंगे। इसका जस्ट अपोजिट हम देखेंगे क्रेडिट प्रमाणक यानी क्रेडिट वाउचर्स, यानी जितनी भी प्राप्तियां होंगी, जो भी हम रिसीव करेंगे, करने वाले हैं जिन अमाउंट्स को, वो सारे के सारे जो है वो क्रेडिट प्रमाणक में चले जाएंगे। चाहे हम देनदारों से कुछ प्राप्त करें, आ, किसी संपत्ति के विक्रय से कुछ प्राप्त हो, वस्तुओं के नगद विक्रय से प्राप्त हो, कहीं से भी जो भी प्राप्तियां आएंगी वो सारी की सारी प्राप्तियां क्रेडिट प्रमाणक में चली जाएंगी। अगला जो एक शब्द हम देखेंगे वो होगा गैर नगद प्रमाणक या जिसे हम कहते हैं हस्तांतरण प्रमाणक। तो अभी जिन प्रमाणकों की हम बात कर रहे थे, चाहे वो डेबिट प्रमाणक हो या क्रेडिट, वहां पर हम नगद प्राप्ति या नगद भुगतान की बात कर रहे थे। लेकिन इनसे हटके जो तीसरा यहाँ पर हम प्रमाणक की बात कर रहे हैं, गैर नगद, यानी इसके अंतर्गत उन सभी व्यवहारों का लेखा किया जाता है जो उधार होते हैं, जिनका कैश या नगद व्यवहार से कोई संबंध नहीं होता है। जैसे उधार क्रय, उधार विक्रय, क्रय वापसी, विक्रय वापसी, इस तरह के जो गैर नगद व्यवहार होते हैं वो सभी व्यवहार गैर नगद प्रमाणक के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। साथ ही हम यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट जो सुनेंगे वो होगा लेखांकन समीकरण। जब हम अपने अंतिम खाते बनाते हैं, अंतिम स्थिति विवरण बनाते हैं, तो वहां पर हम देखते हैं कि संपत्ति की स्थिति क्या है और दायित्व की स्थिति क्या है। हम देखते हैं कि संपत्ति और दायित्व का जो कॉलम होता है, जो टोटल होता है, वो बराबर हो रहा है। यानी कि एक कंसेप्ट हम यहाँ पे ये लगा लेते हैं कि वर्ष के अंत में संपत्तियों का मूल्य और देयताओं का मूल्य, दायित्वों का मूल्य दोनों बराबर होता है और वहां पर वो बैलेंस शीट क्लोज हो जाती है। तो उन्हीं संपत्तियों और दायित्वों के मूल्य को जिस प्रकार हम स्थिति विवरण में प्रस्तुत करते हैं, उसी तरह की प्रस्तुति एक समीकरण के माध्यम से भी की जा सकती है, जिन्हें हम लेखांकन समीकरण कहते हैं। किस तरह से हम इसका निर्माण करेंगे, आगे इस अध्याय में हम, हम और विस्तृत रूप से इसके बारे में जानेंगे। तो फिलहाल ये ऐसे बिंदु थे जिनके बारे में हम बार-बार इस अध्याय में अध्ययन करेंगे, देखेंगे और बार-बार ये बिंदु हमारे जो विषय हैं उसके अंतर्गत ही आते रहेंगे। यही कारण था कि इनका, इनकी मीनिंग जान लेना पहले हमारे लिए बहुत ज़रूरी था। अब अगर हम बात करें सबसे पहले प्रमाणक की, तो अब हम प्रमाणकों को बहुत विस्तृत रूप में यहाँ पर जानेंगे कि क्या होते हैं प्रमाणक, क्या इनके प्रकार होते हैं और उसके अंतर्गत कौन-कौन सी उनकी विशेषताएं होती हैं। तो प्रमाणकों के बारे में जैसे कि हमने जाना कि एक लिखित दस्तावेज होते हैं और एक ऐसे दस्तावेज होते हैं जो किसी भी व्यवहार के लिए प्रमाणित करते हैं कि हाँ, वास्तव में वो व्यवहार किए गए हैं। लेखांकन अधिकारी जो होता है वो अपने हस्ताक्षर के द्वारा उन दस्तावेजों को प्रमाणित करता है कि वास्तव में इस तिथि को इस तरह के व्यवहार किए गए हैं और फिर उनके आधार पर आगे के लेखांकन कार्य किए जाते हैं। आइए प्रमाणक को और अच्छे से जानने के लिए इसकी कुछ परिभाषाओं को देखें।
आर्थर डब्ल्यू होम्स के अनुसार प्रमाणक किसी सौदों के समर्थन में एक प्रलेखीय सबूत है। बॉटली बॉय के अनुसार प्रमाणक को लेखा पुस्तकों में दर्शाई गई किसी प्रविष्टि के समर्थन में एक प्रलेखीय सबूत के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। जोसेफ लंकास्टर के अनुसार प्रमाणक को एक ऐसे प्रलेखीय सबूत के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसके द्वारा लेखा पुस्तकों में प्रविष्टियों की शुद्धता को प्रमाणित किया जा सकता है।
तो आपने देखा कि सभी परिभाषाओं में लगभग ये माना गया है कि प्रमाणक जो है लेखों का समर्थन करते हैं और उसकी वास्तविकता का ये प्रमाण होते हैं कि वास्तव में इस तरह के व्यवहार जो है वो व्यापारिक क्रियाओं के अंतर्गत किए गए हैं। अब अगर हम बात करें प्रमाणकों की विशेषताओं की, तो हमने इनकी जो परिभाषाएँ देखी, इनके अर्थ के बारे में हमने जाना, उसी के आधार पर हम इसकी कुछ विशेषताओं को बिंदुवार यहाँ पर हम उनका अध्ययन कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे कह सकते हैं कि एक लिखित प्रमाण होते हैं, आ, केवल मौखिक नहीं या याद रखा गया और आ, कभी याद रहेगा और वो लिख दिया जाएगा, इस तरह के प्रमाण नहीं होते, बल्कि स्पष्ट रूप से लिखे गए प्रमाण होते हैं ये। दूसरा इनकी विशेषता ये है कि लेखों का आधार होते हैं। हम आगे की व्यापारिक क्रियाओं में चाहे हम जनरल पोस्टिंग करें या उसके आधार पर हम लेजर बनाएं, फिर ट्रायल बैलेंस बनाएं, इन सभी लेखों का जो आधार होता है वो वाउचर ही होता है, प्रमाणक ही होता है।
तीसरा, सौदों की संपूर्ण जानकारी प्रमाणकों के अंतर्गत सौदे कब हुए, किनके द्वारा हुए, किन दो पक्षकारों के बीच में हुए, उसकी डेट क्या थी और किस तरह के सौदे हैं, उधार है या नगद है, किस तरह के सौदे हैं, इसकी पूरी की पूरी जानकारी जो है वो प्रमाणकों के अंतर्गत दे दी जाती है। अगला एक बिंदु हम देखते हैं कि शुद्धता यहाँ पर बनी रहती है, क्योंकि हमने देखा कि एक शॉर्टकट में कोई जानकारी नहीं रहती, बल्कि पूर्ण रूप से ये जानकारी रहती है। जैसे जितने लोगों के बीच में भी जो व्यवहार किए गए हैं उसका पूरा, पूरी की पूरी डिटेल रहती है। और क्योंकि इसमें लिखने वाला जो व्यक्ति है उसका हस्ताक्षर रहता है, अधिकृत व्यक्ति का हस्ताक्षर रहता है, इस आधार पर हम कह सकते हैं कि वाउचर्स में जो जो भी व्यवहार लिखे गए हैं वो पूरी तरीके से शुद्ध हैं। अगली एक विशेषता हम ये देखते हैं कि साधन है ये, बल्कि साध्य नहीं है, यानी कि लेखों का आधार है। ये एक ऐसा साधन है जिसके आधार पर आगे जो लेखांकन है उसका कार्य संपन्न किया जाता है। तो ये प्रमाणक की विशेषताएं थी। इसके अंतर्गत किन-किन चीजों को शामिल किया जाता है, यानी हम कह सकते हैं कि क्या है इसकी विषय वस्तु। आइए देखते हैं। इसके विषय वस्तु में जो जिन जिन तथ्यों का उल्लेख किया जाएगा उनकी सूची कुछ इस प्रकार से होगी। सबसे पहले तो इसमें फर्म का नाम लिखा जाएगा और स्थान लिखा जाएगा कि वो फर्म कहाँ पे है, नाम और पता लिखा जाएगा। दूसरा इसमें जो लिखा जाएगा वो होगा कि तैयार करने की विधि क्या है, किस विधि से ये तैयार किया जा रहा है। तीसरा यहाँ पर हम देखेंगे कि प्रमाणक का जो क्रमांक है, क्योंकि जैसे जैसे सौदे होते जाते हैं वैसे वैसे प्रमाणक प्रतिदिन के हिसाब से वो तैयार किए जाते रहते हैं, तो प्रमाणक का क्रमांक क्या है ये एक महत्वपूर्ण विषय वस्तु है, तो उनका लेखांकन यहाँ पर किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे कि शुद्ध राशि क्या है, कितनी राशि के लिए वो प्रमाणक तैयार किए गए हैं, उन राशियों का उल्लेख यहाँ पर किया जाएगा। और उसके बाद इसमें तैयार करने वाले व्यक्ति के हस्ताक्षर होंगे। अभी हमने देखा ना कि विशेषताओं के अंतर्गत हमने देखा कि शुद्धता होती है, तो ये शुद्धता का आधार यही है कि जिस व्यक्ति ने उसको तैयार किया है वो अपने वहाँ पर अधिकृत हस्ताक्षर करता है, ये प्रमाणित करता है कि वास्तव में जो लेखे किए गए हैं वो सही है, शुद्ध है। तो ये एक इसकी विषय वस्तु होती है कि लिखने वाला, तैयार करने वाला जो व्यक्ति होता है वो अपने हस्ताक्षर करता है। साथ ही एक इसकी विषय वस्तु ये भी है कि अनुमोदक प्रमाणक का क्रमांक भी यहाँ पर लिखा जाता है। आगे हम देखेंगे कि अनुमोदक प्रमाणक क्या है, तो प्रत्येक प्रमाणक में यहाँ पर अनुमोदक प्रमाणक का क्रमांक लिखा जाता है। उसके बाद यहाँ डेबिट और क्रेडिट किए गए सौदों का शीर्षक लिखा जाता है कि कौन-कौन से सौदे डेबिट किए गए हैं और कौन से सौदे क्रेडिट हैं, उनका शीर्षक लिखा जाता है।
और साथ में अधिकृत व्यक्ति के जो भी उनका अधिकारी है उससे यहाँ पर हस्ताक्षर लिए जाते हैं। तो ये पूरी विषय वस्तु है, लेकिन इसको सिस्टमेटिक हम किसी प्रमाणक में दाएँ या बाएँ या बीच में किस तरह से हम इसको सेट करके लिखते हैं, इसको जानने के लिए आइए प्रमाणक का एक प्रारूप देखते हैं।
यहाँ हम एक प्रमाणक का नमूना देख रहे हैं, जिसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले जैसे कि हमने इसके विषय वस्तु में देखा था कि यहाँ पर हम फर्म का नाम लिखेंगे, जैसे यहाँ पर उदाहरण के तौर पर दिया गया है DDP air courier private limited और साथ में उसका पता दिया हुआ है व्यास गली रायपुर सीजी। तो इस प्रकार से हम नाम और पता लिख लेंगे बीचों बीच। फिर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बाईं ओर हमने यहाँ पर वाउचर नंबर लिखा है, प्रमाणक क्रमांक लिखा है। दाईं ओर हम डेट डालेंगे, तिथि डालेंगे जिस दिन हम वाउचर लिख रहे हैं। और फिर इस वाउचर को हम किस प्रकार से बनाएँगे ये हम देखते हैं कि ऊपर एक हिस्से में हम डेबिट वाले जो अमाउंट होंगे उनको हम लिखेंगे, उनका विवरण लिखेंगे हम, डेबिट जो मदे होंगे उनका विवरण, और साथ में हम उसका दाईं ओर देख रहे हैं कि एक कॉलम में हमने अमाउंट की राशि लिखी हुई है, तो वहाँ पर हम अमाउंट लिखेंगे और वहीं पर उसको टोटल करके बंद कर देंगे। और फिर नीचे हमने क्रेडिट के लिए जगह बनाई हुई है, वहाँ पर क्रेडिट के लिए जो मदे होंगे उनको हम लिखेंगे और अमाउंट में उनकी राशि लिख के टोटल लिखकर हम बंद कर देंगे। रिसीव रुपीस के लिए हमने एक यहाँ पर कॉलम बनाया है, वहाँ पर जो टोटल राशि हमको प्राप्त हुई है वो हम लिखेंगे। और वाउचर के नीचे हम देखते हैं कि तीन लोगों के हस्ताक्षर होंगे, एक अकाउंटेंट होगा लेखापाल जिसने इस वाउचर का निर्माण किया है, दूसरा जिसके अंडर में वो इस वाउचर को बना रहा है यानी मैनेजर जो है, प्रबंधक जो है फर्म का, वो हस्ताक्षर करेगा, और तीसरा जो प्रोपराइटर है, व्यवसाय का जो स्वामी है, उसका हस्ताक्षर यहाँ पर कराया जाएगा।
अब आइए देखते हैं कि प्रमाणक के प्रकार क्या हैं। प्रमाणक के प्रकार को अगर हम देखें तो इनको हम दो भागों में बांट सकते हैं, अनुमोदक प्रमाणक और लेखांकन प्रमाणक। इसमें भी कई वर्गीकरण है, जैसे हम देखते हैं कि जो अनुमोदक प्रमाणक है वो अपने आप में दो भागों में बटा है। एक होता है तीसरे पक्षकार द्वारा तैयार किए गए प्रमाणक, जिसे हम बाह्य प्रमाणक भी कहते हैं, बाह्य अनुमोदक प्रमाणक कहते हैं। और दूसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि व्यवसाय द्वारा तैयार किए गए प्रमाणक, जिन्हें हम आंतरिक प्रमाणक भी कहते हैं। दूसरा इसका जो रूप है वो है लेखांकन प्रमाणक। अब लेखांकन प्रमाणक को भी हम यहाँ पर दो भागों में बांट देते हैं। कौन-कौन से दो भाग? एक नगद प्रमाणक और एक गैर नगद प्रमाणक।
यहाँ हम देखते हैं कि नगद प्रमाणक भी दो भागों में बटा हुआ है, एक डेबिट प्रमाणक और दूसरा क्रेडिट प्रमाणक। तो बहुत सारे आंतरिक वर्गीकरण इसमें कर दिए गए हैं। इन सभी प्रकार को हम लाइन से पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे कि वास्तव में ये किस तरह के प्रमाणक हैं, इनका, इनमें किन-किन विषय वस्तुओं का समावेश होता है और इनका प्रारूप कैसा होता है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि अनुमोदक प्रमाणक क्या है। जब हम बात करते हैं अनुमोदक प्रमाणक की, तो यहाँ पर हम उन प्रलेखों के बारे में बात करते हैं जो किसी व्यावसायिक व्यवहार का एक प्रमाण प्रस्तुत करते हैं। और साथ ही हम देखते हैं कि ये दो प्रकार के होते हैं, बाह्य अनुमोदक प्रमाणक और आंतरिक अनुमोदक प्रमाणक। बाह्य अनुमोदक प्रमाणक वे प्रमाणक है जो किसी तीसरे पक्षकार के द्वारा, थर्ड पार्टी बनाती है इनको। तो कौन-कौन से प्रमाणक तीसरे पक्षकार द्वारा तैयार किए गए प्रमाणक या बाह्य अनुमोदक प्रमाणक कहलाएंगे? एक उदाहरण हम देखते हैं यहाँ पर। जैसे मान लीजिए कि विक्रेता से प्राप्त जो रसीद है ये कहलाएगी बाह्य अनुमोदक प्रमाणक। उधार माल का बीजक, जो उधार माल के संबंध में जो बीजक तैयार किया गया है उस, उसे भी हम यहाँ पर बाह्य अनुमोदक प्रमाणक मानेंगे। साथ ही हम देखते हैं कि मकान मालिक से प्राप्त जो रसीद है वो भी बाह्य अनुमोदक प्रमाणक के अंतर्गत आएगी। या फिर हम यहाँ पर देखते हैं डेबिट नोट और क्रेडिट नोट जो होते हैं वो भी बाह्य अनुमोदक प्रमाणक के अंतर्गत आते हैं। अब जो यहाँ पर हम इसका दूसरा प्रकार देख रहे हैं, आंतरिक अनुमोदक प्रमाणक। तो क्या है आंतरिक अनुमोदक प्रमाणक? हम यहाँ पे देखते हैं कि ऐसे प्रमाणक जिन्हें व्यवसायी जो है, व्यवसाय जो है वो खुद तैयार करता है, वे आंतरिक अनुमोदक प्रमाणक कहलाते हैं। इसके अंतर्गत हम यहाँ पर जमा पर्ची प्रतिपर्ण और दूसरा जो होता है वो चालान पर्ची का प्रतिपर्ण, दोनों को शामिल यहाँ पर हम करते हैं। अब तीसरा जो प्रमाणक है, यानी कि दूसरा भाग जो है प्रमाणक के प्रकार का, वो है लेखांकन प्रमाणक। लेखांकन प्रमाणक जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि एक ऐसा प्रमाणक है जिसे लेखापाल जो है वो स्वयं तैयार करता है और यही कारण है कि ये बहुत शुद्ध होते हैं, बहुत प्रमाणित होता है और लेखापाल और साथ में अधिकृत व्यक्ति जो होता है वो उसमें हस्ताक्षर भी करता है उनको प्रमाणित करने के लिए। लेखांकन प्रमाणक के बारे में हम देखते हैं कि इसमें नगद प्रमाणक और गैर नगद प्रमाणक दोनों ही प्रकार के प्रमाणक आते हैं और इसके अंतर्गत हम डेबिट प्रमाणक और क्रेडिट प्रमाणक को शामिल करते हैं। तो जब हम डेबिट प्रमाणक यानी कि डेबिट वाउचर्स की बात करते हैं तो इसमें जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि सभी प्रकार के नगद भुगतान आते हैं, चाहे वो किसी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष व्यय से संबंधित हो, क्रय विक्रय से संबंधित हो, संपत्ति दायित्वों के भुगतान से संबंधित हो, सभी प्रकार के जो भुगतान होते हैं, जो व्यय होते हैं, वो नगद प्रमाणक के अंतर्गत आते हैं।
और इसी आंतरिक प्रमाणक का जो दूसरा रूप है क्रेडिट वाउचर, उसके अंतर्गत समस्त प्राप्तियाँ आती हैं, चाहे वो किसी भी व्यावसायिक क्रिया के अंतर्गत की गई प्राप्तियाँ हों, संपत्ति या दायित्वों के संबंध में की गई प्राप्तियाँ हों, सभी प्राप्तियाँ जो है वो क्रेडिट वाउचर के अंतर्गत आती हैं। तो आइए देखते हैं डेबिट प्रमाणक की विषय वस्तु क्या है, इनमें किन किन विषयों को, किन किन तथ्यों को शामिल किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पर जब हम डेबिट प्रमाणक का निर्माण करेंगे तो उसमें हम फर्म का नाम लिखेंगे, साथ ही उसमें हम लेखांकन प्रमाणक का जो क्रमांक है उसका उल्लेख हम करेंगे। उसके बाद हम इसमें तिथि लिखेंगे, जिस तिथि को वो वाउचर तैयार किया जा रहा है उसका हम डेट लिखेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर संक्षिप्त वर्णन करेंगे जिसके संबंध में वो वाउचर बनाए गए हैं, जिन व्यवहारों के संबंध में उन व्यवहारों का हम यहाँ पर एक संक्षिप्त वर्णन करेंगे। और उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर कि लिखने वाला कौन है, लिखने वाले का हस्ताक्षर रहेगा, साथ में अधिकृत व्यक्ति का भी हस्ताक्षर रहेगा और साथ में यहाँ पर हम शुद्ध रकम जो है, जितनी रकम के लिए ये वाउचर बनाया जा रहा है उसका उल्लेख करेंगे। तो इन सभी विषय वस्तुओं के आधार पर वास्तव में एक डेबिट वाउचर का निर्माण जब किया जाएगा तो उसका प्रारूप क्या होगा, किस तरह से इन बिंदुओं को हम वाउचर में अंकित करेंगे, इसे समझने के लिए आइए हम इसका प्रारूप देखते हैं।
डेबिट प्रमाणक का एक नमूना हम यहाँ पर देख रहे हैं, जिसमें हम देखते हैं कि इस वाउचर के अंतर्गत सबसे पहले हम यहाँ पर फर्म का नाम और पता डालेंगे। जैसे कि यहाँ पर हमने फर्म का नाम मेसर श्री राम ट्रेडर्स और व्यास गली रायपुर छत्तीसगढ़ इस तरह से डाला है। तो ये पहली जो विषय वस्तु हमने देखी थी, नाम और पता वाउचर का हमने लिख लिया। उसके बाद बाईं ओर हम यहाँ पर देखते हैं कि प्रमाणक संख्या हमने लिखी हुई है। दाईं ओर यहाँ पर हमने डेट डाला है, वो डेट जिस तिथि को इस वाउचर का निर्माण किया जा रहा है। और उसके नीचे हम देखते हैं कि क्या जो डेबिट मदे हैं, किस विषय पर हम यहाँ पर इस वाउचर का निर्माण कर रहे हैं, उसको एक संक्षिप्त रूप में हम यहाँ पर लिखे, लिखेंगे। जैसे कि उदाहरण स्वरूप कंप्यूटर खाता या कंप्यूटर यहाँ पर उसने खरीदा है तो कंप्यूटर खाता डेबिट रोकड़ खाता से इस तरह से होगा और कंप्यूटर उसने नगद खरीदा कितने में, इस, ये राशि यहाँ पर, इसका यहाँ पर संक्षिप्त वर्णन करना होगा और इसकी जो राशि होगी वो इसकी बाईं ओर जो अमाउंट का कॉलम है वहां पर अंकित कर दी जाएगी और यहीं पर इसका सकल योग निकालकर इसको बंद कर दिया जाएगा। उसके नीचे हम देखते हैं कि बाईं ओर जो प्रबंधक है वो हस्ताक्षर करेगा और दाईं ओर जिसने इस वाउचर को बनाया है, जो लेखापाल है, अकाउंटेंट जो है, वो यहाँ पर हस्ताक्षर करेगा। और एक चीज हम देख रहे हैं कि बाईं ओर एक जो कॉलम दिया गया है वहां पर जो रुपए यहाँ प्राप्त हुए हैं उसकी पूरी प्रविष्टि यहाँ पर की जाएगी।
तो आपने देखा कि किस तरह से डेबिट प्रमाणक में, डेबिट वाउचर में इन विषय वस्तुओं को कहाँ-कहाँ पर हम अंकित करते हैं। अब आइए देखते हैं कि क्रेडिट वाउचर क्या है और इनकी विषय वस्तु कौन-कौन सी है। तो क्रेडिट वाउचर के बारे में जैसे कि हमने जाना कि सभी प्राप्तियों का उल्लेख यहाँ पर होता है और उनके संबंध में इन वाउचर्स का निर्माण किया जाता है। इनके विषय वस्तु क्या होती है? तो सबसे पहली बात है कि इसमें फर्म का नाम और पता लिखना है, किस फर्म के लिए वो वाउचर रेडी किए जा रहे हैं। तिथि क्या होगी, डेट हमको लिखना है, वाउचर जिस दिन निर्माण किया जा रहा है उसकी तिथि क्या है। साथ में हम इसमें उल्लेख करते हैं वाउचर क्रमांक का। बहुत सारे वाउचर हम अपने व्यवहार में बनाते हैं और उनके आधार पर लेखे करते हैं। तो कभी अगर खोजना हो कि किससे, किस पर आधारित है वो लेखे, इनका बेस क्या है, तो क्रमांक यहाँ पर लिखना जरूरी हो जाता है। तो हम यहाँ पर फिर क्रमांक लिखते हैं और उसके बाद सौदों का संक्षिप्त विवरण, जैसे कि डेबिट वाउचर बनाते समय हम करते हैं वैसे ही क्रेडिट वाउचर के लिए भी यहाँ पर जो व्यवहार में जो सौदे किए गए हैं उनका एक संक्षिप्त विवरण हम यहाँ पर लिखते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ सौदों की शुद्ध राशि भी लिखी जाती है, कितनी अमाउंट के लिए वो वाउचर रेडी किए जा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ पर दर्शाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो तैयार करने वाला व्यक्ति है वो हस्ताक्षर करेगा उसे प्रमाणित करने के लिए कि उसके देखरेख में ये वाउचर तैयार किया गया, उसने स्वयं ये वाउचर तैयार किया है। और साथ में ये उस अधिकृत व्यक्ति के भी हस्ताक्षर लेगा जिसके अंडर में वो काम करता है या इस वाउचर का निर्माण किया जा रहा है। और साथ में यहाँ पर अनुमोदक प्रमाणक क्रमांक भी लिखना आवश्यक होता है। तो किस प्रकार इन विषय वस्तुओं के आधार पर क्रेडिट वाउचर का निर्माण किया जाता है, इसे जानने के लिए आइए हम क्रेडिट वाउचर का एक नमूना देखते हैं।
क्रेडिट प्रमाणक के बारे में हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सबसे पहले जैसे कि हमने विषय वस्तु में देखा, यहाँ ऊपर हम फर्म का नाम और पता लिख लेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं Shri Hanuman traders private limited, Nayapara, Lakher Oli, Raipur. तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसका नाम और पता लिख लेते हैं, फिर बाईं ओर हम प्रमाणकों की संख्या लिखेंगे कि ये किस नंबर का वाउचर है, दाईं ओर हम तिथि अंकित कर लेंगे और उसके बाद हम इस तरह का एक कॉलम बना लेंगे जिसमें हम जो भी हमारे क्रेडिट व्यवहार यहाँ पर हुए हैं उसका एक संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत कर देंगे, चाहे वो स्थायी संपत्तियों के विक्रय से संबंधित हो या किसी भी प्रकार की जमा राशि से संबंधित हो, उसे हम संक्षिप्त रूप में लिखेंगे। और उसके साथ में हम देख रहे हैं कि अमाउंट का जो कॉलम है वहां पर इस व्यवहार में जो राशि आई है उसे हम यहाँ पर अंकित कर लेंगे पचास हजार रुपए और यहीं पर हम इसको टोटल करके बंद कर देंगे। और साथ में हम नीचे देख रहे हैं कि यहाँ पर हम मैनेजर का हस्ताक्षर लेंगे और जो लेखापाल जिसने इस वाउचर का निर्माण किया है उसका हस्ताक्षर यहाँ पर होना चाहिए।
तो आपने देखा कि किस प्रकार इन नगद प्रमाणकों के अंतर्गत हम डेबिट और क्रेडिट प्रमाणक की विषय वस्तु को उनके जो प्रारूप होते हैं उसके अंतर्गत हम लिखते हैं। अगला एक रूप जो हम देखते हैं प्रमाणक का, जिसे हम कहते हैं गैर नगद प्रमाणक, यानी कि नाम से स्पष्ट हो जाता है जिसमें नगद व्यवहारों की प्रविष्टि हम नहीं करते, जो केवल उधार व्यवहार या गैर नगदी व्यवहार के अंतर्गत आते हैं। तो इनमें हम किन किन विषय वस्तु को शामिल करते हैं, आइए इस पर एक नज़र डालें। तो यहाँ पर भी अन्य प्रमाणकों की तरह ही जो फर्म का नाम होता है, पता होता है, उसकी तिथि होती है और साथ में क्रमांक होता है, लिखने वाले के हस्ताक्षर होते हैं, अधिकृत व्यक्ति के हस्ताक्षर होते हैं। तो बिल्कुल जैसे हमने डेबिट और क्रेडिट वाउचर में जिन विषय वस्तुओं को शामिल किया था, लगभग उन्हीं विषय वस्तुओं को शामिल करते हुए हम यहाँ पर जो गैर नगद भुगतान प्रमाणक है उनको हम शामिल करते हैं। अब यहाँ ये जो प्रमाणक होते हैं गैर नगदी, वो उधार क्रय, उधार विक्रय या क्रय वापसी, विक्रय वापसी या संपत्तियों का जो हस्तांतरण है, कुछ इस तरह से जो गैर नगदीय क्रियाएं होती है उसके कारण ये बनाए जाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इनका प्रारूप जो होता है वो नगद जो प्रमाणक होता है उससे थोड़ा सा अलग हो सकता है। आइए देखते हैं कि ये जो इनकी विषय वस्तुएं हैं उनको जब हम गैर नकदी प्रमाणकों में लिखते हैं तो किस तरह से उसका प्रारूप एक हमारे सामने आता है।
हस्तांतरण प्रमाणक या गैर नगद प्रमाणक का नमूना हम यहाँ पर देख रहे हैं। जैसे कि हमने विषय वस्तु में देखा कि सबसे ऊपर जो फर्म है उसका नाम होगा और साथ में पता होगा। तो फर्म का नाम यहाँ मेसर्स सतीश ट्रेडर्स, व्यास गली, मालवीय रोड, रायपुर, छत्तीसगढ़, इस तरह से लिखा हुआ है। यहाँ हम बाईं ओर प्रमाणक क्रमांक लिखेंगे और दाईं ओर जो है वो तिथि अंकित की जाएगी। उसके बाद हम देखते हैं कि इस पूरे नगद गैर नगद प्रमाणक को दो भागों में बांट दिया जाएगा, डेबिट और क्रेडिट। डेबिट जो है वहां पर कौन सी डेबिट राशि आ रही है उसका एक संक्षिप्त वर्णन हम यहाँ पर करेंगे और जो अमाउंट है उसकी राशि है उसको उसके सामने ही दाईं ओर जो राशि का कॉलम है वहां पर लिखेंगे और वहीं पर हम उसको क्लोज कर देंगे कुल अमाउंट लिखकर, जैसे हम यहाँ पर टेन थाउजेंड लिख के क्लोज कर दी है। अब उसके नीचे हम क्रेडिट व्यवहार का एक संक्षिप्त विवरण लिख लेंगे और उसी तरह से जिस तरह हमने डेबिट व्यवहार की राशि लिखी थी यहाँ पर हम क्रेडिट व्यवहार की राशि को भी लिखेंगे और वहीं पर उसको क्लोज कर देंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि अलग-अलग हम डेबिट और क्रेडिट व्यवहारों के लिए राशि के कॉलम को हम अलग-अलग स्थान पर क्लोज कर दे रहे हैं। और ये जो प्रमाणक हमने तैयार किया है उसको प्रमाणित करने के लिए सबसे लास्ट में यहाँ पर प्रबंधक जो है, मैनेजर जो है वो हस्ताक्षर करेगा और साथ में लेखापाल यानी अकाउंटेंट जिसने इस प्रमाणक को तैयार किया है उसका हस्ताक्षर कराया जाएगा।
तो हमने अभी तक देखा बहुत सारे प्रमाणक कैसे बनाए जाते हैं, क्या इनके प्रारूप होते हैं, कौन-कौन से विषय वस्तु को इनके अंतर्गत शामिल किया जाता है। अब हमारा जो अगला और मुख्य टॉपिक है इस चैप्टर का वो है लेखांकन समीकरण, जिसके बारे में हम संक्षेप में पहले भी जान चुके हैं। अंतिम खाते यानी जिन्हें हम स्थिति विवरण बोलते हैं, वहाँ पर हम एक और संपत्ति और एक और दायित्वों का लेखा करते हैं। वास्तव में ये जो संपत्तियाँ और दायित्व हैं ये एक दूसरे के बराबर होने का इनका जो की प्रकृति है वो लगी रहती है और यही कारण है कि लास्ट में जब हम इन आर्थिक चिट्ठों का टोटल करते हैं तो संपत्ति और दायित्व दोनों बराबर आते हैं, जिन्हें हम कहते हैं कि हमारी बैलेंस शीट टैली हो जा रही है, यानी कि टोटल जो है वो दोनों साइड का बराबर हो जा रहा है। कुछ हमको यहाँ बीच में एडजस्टमेंट भी डालने पड़ते हैं, क्योंकि आ, साल भर के जब हम क्रियाओं पर एक नज़र डालते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारे क्रय विक्रय हुए, बहुत सारे अप्रत्यक्ष आय अप्रत्यक्ष व्यय हुए और साथ में संपत्तियों के मूल्य में कमी वृद्धि हुई, दायित्वों के मूल्य में कमी वृद्धि हुई। तो इन सभी समायोजनों को जब हम ध्यान में रखते हुए एक स्थिति विवरण अंतिम चिट्ठा बनाते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि बैलेंस शीट जो हमारी बनती है वो लास्ट में टैली होती है, बराबर होती है। इन्हीं के आधार पर जब हम लेखांकन समीकरणों का निर्माण करते हैं तो जब हम संपत्ति बराबर दायित्व इस प्रकार लिखकर समीकरण बनाते हैं तो प्रत्येक स्थिति में हर स्टेप में संपत्ति और दायित्वों का जो मूल्य होता है वो बराबर होता है। तो लेखांकन समीकरण जिन आधार पर बनाए जाते हैं, जिन चिट्ठों के आधार पर, क्या है ये चिट्ठे और किस तरह से इनका लेखा किया जाता है इनमें, आइए इसको और अच्छे से समझने के लिए इसका एक नमूना देखते हैं।
स्थिति विवरण का यानी चिट्ठा, अंतिम चिट्ठा का एक प्रारूप अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि एक ओर हम दायित्वों को लिखते हैं और दूसरी ओर हम संपत्तियों को लिखते हैं। आ, कुछ नमूनों के आधार पर कुछ संपत्ति और दायित्व यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे दायित्व साइड में हम देखते हैं कि पूंजी हो सकती है, लेनदार हो सकते हैं, बैंक ऋण हो सकते हैं, ये सभी हमारे दायित्व हैं। इनको हम दायित्व कॉलम में जब हम लिखते हैं, इनको जब हम दायित्व कॉलम में लिखते हैं तो पूंजी की राशि यहाँ पर एक नमूने के रूप में दी गई है एक लाख, लेनदार की राशि दो लाख, बैंक से ऋण बीस हजार। वैसे ही हम देखते हैं कि संपत्ति साइड में जो एंट्री है उसमें रोकड़ है पंद्रह हजार, बैंक में रोकड़ है दस हजार, देनदार है सात हजार, अंतिम स्कंद है पच्चीस हजार, फर्नीचर है पंद्रह हजार, मशीनरी है पचास हजार।
तो दोनों साइड का जब हम टोटल देखते हैं तो एक लाख बाईस हजार संपत्ति और एक लाख बाईस हजार दायित्व दोनों का जो टोटल है वो बराबर होता है। तो इस पूरे स्थिति विवरण से ये एक बात स्पष्ट हो जाती है कि व्यवसाय की कुल संपत्ति एक लाख बाईस हजार है जिसमें से एक लाख जो है वो व्यवसाय के स्वामी द्वारा लाई गई पूंजी है, जिसे हम यहाँ पर देख रहे हैं, और बाकी जो बाईस हजार जो बचता है वो संपत्ति की जो बाह्य देयताएं होती हैं उनसे वो प्राप्त किया गया है। अब अगर इसी स्थिति विवरण को हम लेखांकन समीकरण के रूप में लिखना चाहें तो हम इसे किस प्रकार लिखेंगे? संपत्ति बराबर दायित्व, इस प्रकार हम इसकी प्रविष्टि करते हैं जब हम लेखांकन समीकरण बनाते हैं तो।